नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का यह वीडियो समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग दरअसल जिस विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं वह समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में सर्वाधिक पूछे जाने वाले विषयों में से एक है। वो विषय है आधुनिक भारत का इतिहास या modern history. आज के इस वीडियो में दरअसल हम लोग यह चर्चा करेंगे कि इस modern history से विभिन्न इसके जो सेक्शंस हैं, सब सेक्शंस हैं, उनसे कितने कितने अंकों का पूछा गया है विभिन्न वर्ष की परीक्षाओं में, तो साथ ही इन टोटलिटी modern history से कितना पूछा गया है। उसके साथ ही आप देखिए कि जैसा कि हमारी जो टेस्ट सीरीज है उसमें इस बार का जो सेक्शन है वो आधुनिक भारत का इतिहास ही है। और जैसा कि हम लोग वादा करते हैं कि अपनी ये जो टेस्ट सीरीज है उसमें जो भी विषय आपका शुरू होगा उससे पहले उसकी महत्वपूर्ण रणनीति को साझा किया जाएगा। तो यह वीडियो दरअसल उसी के, उसी वादे के अनुरूप है। और चलिए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हम लोग यह डिस्कस करते हैं कि modern history से विभिन्न वर्ष की परीक्षाओं में कितने कितने नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, कितने कितने प्रश्न आते हैं। तो देखिए 2021 में परीक्षा हुई आपकी। यहां पर हम लोग जो बात कर रहे हैं वो दरअसल प्रारंभिक परीक्षाओं की बात कर रहे हैं। 2021 में परीक्षा हुई, 2016 में पुनर्परीक्षा हुई थी, 2016 में जो हुई थी उसी की ये वाली रद्द कर दी गई थी, ठीक है। तो 2021, 16, 17, 16, 2014, तो यानी कि लगभग पांच वर्षों, पांच प्रश्न पत्रों के आधार पर हम लोग यह निष्कर्ष लेकर आए हैं। दूसरी बात यह कि इसका एग्जाम जो है वो हर वर्ष नहीं होता है। कई लोगों के ऐसे प्रश्न आते हैं तो उनको मैं बता दूं कि इसका एग्जाम हर वर्ष नहीं होता है, तो इसलिए हमारी मजबूरी है कि हम लोग 2014 तक के पैटर्न को यहां पर देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कि modern history, modern history से अगर इन टोटलिटी हम लोग देखें कि कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, तो देखिए यहां पर 2021 में 14 प्रश्न पूछे गए, 2016 में 15 पूछे गए, उससे पहले 10, 10, 10, यानी 10 का एक एवरेज हमेशा चला आ रहा था। लेकिन अगर इसके पहले भी हम जाएं तो वहां पर भी 10 ही प्रश्न पूछे गए थे, तो ये 10 का एक एवरेज चला आ रहा था। लेकिन हाल के दो प्रश्न पत्रों में ऐसा देखने को मिला है कि इसका वेटेज और बढ़ रहा है। अब ये देखिए आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है एक तरह से, क्योंकि अगर किसी छोटे सेक्शन का वेटेज बढ़ता है तो वो आपके लिए शुभ संकेत हो सकता है। क्योंकि यहां पर आप सोचिए कि आपको हिस्ट्री अगर आप पढ़ते हैं तो उसमें तीन सेक्शन होते हैं, एंशिएंट होता है, मिडीवल होता है और modern होता है। अब एंशिएंट और मिडीवल को पढ़ना एक तरफ, modern को पढ़ना एक तरफ। क्यों? क्योंकि इसमें आप जितनी बुक्स कवर करेंगे उससे बहुत ही कम बुक्स आपको इसमें कवर करनी पड़ेगी। मतलब अगर कंटेंट के लिहाज से देखेंगे तो यहां पर जो आप जितना आपको मेहनत करनी पड़ेगी उससे कम मेहनत यहां पे करनी पड़ेगी। अगर इंटरेस्ट के हिसाब से देखेंगे तो ये थोड़ा सा बोरिंग सेक्शन हो जाता है, ये आपका इंटरेस्टिंग सेक्शन हो जाता है, खासतौर पे नेशनल मूवमेंट की जब हम लोग बात करें। अगर इसमें भी हम लोग थोड़ा सा और फिल्टर लगा दें, जो कि अभी हम लोग सब सेक्शंस के अध्ययन से समझेंगे, तो इसमें से अगर हम लोग थोड़ा और फिल्टर लगा दें तो modern history से भी अगर हम लोग एक महत्वपूर्ण सेक्शन को अलग कर लेंगे तो दरअसल हमारा बहुत काफी हद तक काम चल जाएगा। तो उसको समझने के लिए दरअसल प्रीवियस ईयर के पेपर्स, जब भी मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि कोई भी परीक्षा की रणनीति अगर हमें जाननी हो तो उसके सबसे अच्छा तरीका यह होता है कि एक तो आपकी सिलेबस पे कमांड होनी चाहिए, दूसरी आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पे। आमतौर पे जो लोग नई तैयारी शुरू करते हैं वो लोगों को इतना समझ नहीं हो पाती है विकसित, क्योंकि ये थोड़ा उसमें समय लगता है, इस वजह से ये आपके बिहाफ पे हम लोग कर देते हैं। ठीक है, यहां पर देखिए तो इसकी अगर हम लोग बात करें नेशनल मूवमेंट की, यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की, ये बेसिकली शुरू होता है आपका वही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय से, या फिर कई लोग अठारह सौ सत्तावन के बाद से भी मान लेते हैं, जैसा भी जिस बुक में दिया हो वहां से अगर हम लोग इसको समझें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से लेकर के और देश के आजाद होने तक, वहां तक का आप समझ लीजिए कि इतने का ही आपको यहां पर चौदह में से आठ प्रश्न दिख जाते हैं, पंद्रह में से नौ दिख जाते हैं, दस में से छह दिख जाते हैं, दस में सात दिख जाते हैं और कभी-कभी दस में दस भी दिख जाते हैं। तो आप इससे इसकी महत्ता समझ सकते हैं कि ये जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है, दरअसल ये आयोग जो है इस पर बहुत ज्यादा गौर करता है, बहुत आ, मतलब इसको पूछा जाता है अक्सर, और केवल समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में ही नहीं बल्कि अन्य परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। उसका भी अपना कारण है। आप समझिए, भारतीय संविधान में जो हमारा मौलिक कर्तव्य है उसमें भी एक कर्तव्य लिखा है कि संविधान के आदर्शों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के जो नेतृत्व करता थे उनके प्रति उनका जो समर्पण है, उनके प्रति हमारा एक लगाव होना चाहिए। तो उस लगाव को हम लोग तभी समझ पाएंगे जबकि हम लोग उनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो ये पूछा जाना लाजमी है, ये सबसे ज्यादा पूछा जाना स्वाभाविक है आपके लिए। तो नेशनल मूवमेंट यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर उभर कर सामने आता है, और सबसे अच्छी बात यह है कि इसे पढ़ने में भी बहुत मजा आती है। दरअसल पूरे हिस्ट्री का अगर आप उठा लें तो ये मोस्ट इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स में से एक है, इतना पोर्शन केवल नेशनल मूवमेंट। ठीक है, तो ये आपका समझ लीजिए इसका वेटेज जो है कभी कभी ये दस में दस भी आया और दस में छह सात, तो एक मतलब 60 टू 70 परसेंट modern history का कवरेज वो नेशनल मूवमेंट से ही हो जाता है। उसके बाद जो अन्य चैप्टर्स हैं उनमें देखें तो ये दरअसल ऑर्गेनाइजेशंस वाले जो चैप्टर होते हैं, जिसमें आपसे ये चैप्टर्स क्या बेसिकली आपका एक ऐसा होता है कि जो विभिन्न संगठनों, संस्थाओं इत्यादि की जो गठन पूछा जाता है कि ये कब हुआ या फिर ये जो है किसके द्वारा इसका गठन किया गया, लैंड होल्डर सोसाइटी कब हुआ या किसी अन्य भारत सेवक समाज, इस प्रकार से ये जो पूछा जाता है वो दरअसल यहां पर आ जाता है। इसमें कई सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलनों का भी इसमें जिक्र आ जाता है, ऐसे संगठनों का भी कि जैसे ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई, तो ये वाले प्रश्न और साथ ही साथ उसके एक्ट्स वाले प्रश्न कि अच्छा चाय के जो एकाधिकार था उसको कब समाप्त किया गया, चाय के व्यापार पर एकाधिकार जो कंपनी का था, तो इस प्रकार के जो प्रश्न आते हैं, सती प्रथा का अंत कब किया गया, किस एक्ट के द्वारा किया गया, उस समय में वायसराय या गवर्नर जनरल कौन था, तो ये वाले जो प्रश्न आते हैं उससे भी ठीक ठाक वेटेज यहाँ पे दिख जाता है। एक प्रश्न का एक प्रश्न पूछा गया, तीन प्रश्न भी पूछे गए एक बार, फिर एक प्रश्न और उससे पहले जीरो जीरो प्रश्न। अब देखिए यहाँ पे आप ऐसे अगर देखेंगे कि जीरो जीरो एक तो ये तो बहुत कम संख्या लग रही है, लेकिन जब आप ये सोचेंगे कि modern history में कई सारे ऐसे महत्वपूर्ण चैप्टर्स भी हैं जिनमें हो सकता है कि आपको 50 पेज या 40 पेज पड़ जाएं, फिर भी उससे एक नंबर का भी ना पूछा जाए, जबकि यहां पर महज 4-5 पेज पढ़ने से या फिर कुछ सारणियों के अध्ययन करने से, टेबल्स पढ़ लेने से आपका ये एक या तीन नंबर ऐसा कंफर्म हो जा रहा है। तो इसलिए यह भी आपको महत्वपूर्ण रूप चैप्टर है, इस पर भी आपको ध्यान देना है। आगे देखेंगे तो किसान और निम्न जाति आंदोलन, किसान और निम्न जाति आंदोलन ये दरअसल इसमें काफी पूछा जाता है, स्पेशली अगर हम बात करें तो किसान आंदोलन की, ठीक है, ये खूब पूछा जाता है। हालांकि निम्न जाति आंदोलन भी ठीक ठाक ही पूछा जाता है। अब इसमें देखिए जीरो नंबर का भी पूछा गया है विगत वर्ष में, और उससे पहले एक नंबर, तीन नंबर, यहां पर तीन नंबर, एक नंबर, जीरो नंबर। तो मतलब आप ये समझिए कि बहुत ज्यादा ऐसा आ, कोई फिक्स्ड पैटर्न तो नहीं दिखता है, लेकिन फिर भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसको आपको कवर कर लेना है, थोड़ा सा अतिरिक्त ध्यान दे देना है। आपका ये सब चीजें बताने का मतलब, ये जो रणनीति साझा की जा रही है उसका कतई मतलब ये नहीं है कि आप लोग अन्य चैप्टर्स को छोड़ दें। इसका मतलब सिर्फ इतना है कि आप इन चैप्टर्स पे अतिरिक्त ध्यान दें। अगर आप बाकी चीजों का रिवीजन जो है वो दो बार कर रहे हैं तो इसका कम से कम चार बार कीजिए। इस तरह का एक आपको रेशियो लेकर चलना है। और अगर इसका आप जो है वो तीन बार रिवीजन कर रहे हैं तो इसका छह बार कीजिए। बस ये आपको रेशियो लेकर चलना है। इसी वजह से नेशनल मूवमेंट आपको छह बार लेकर चलना है। इसी वजह से ये सारी चीजें आपको बताई जा रही है ताकि आप लोग समझ सकें कि इस परीक्षा की मांग क्या है, उसके अनुरूप हम लोग स्मार्ट प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं। और स्मार्ट प्रिपरेशन में जो सबसे की रोल निभाता है वो दरअसल इसी प्रकार की एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस करके जो पैटर्न हमारे सामने आता है वह हमें बताता है। तो चलिए आगे देखते हैं समाचार पत्र और पत्रिकाएं। एक सिंपल से आपको सारणी का अध्ययन करना है जिसमें करीब करीब 40-50 समाचार पत्र या पत्रिकाएं होती हैं जिनका बेसिकली संपाद जो संस्थापक था वो पूछा जाता है, और या फिर उससे रिलेटेड अगर कुछ विशेष टिप्पणियां हैं तो उनको हम लोगों को देखना होता है। जैसे पहला हिंदी का अखबार कौन सा था, इस प्रकार के जो होते हैं, या फिर राजा राम मोहन राय ने किस अखबार की स्थाप अखबार को चलाया, या फिर बाल गंगाधर तिलक का अखबार कौन सा था। तो इस तरह के जो प्रश्न आते हैं वो इसमें शामिल हो जाते हैं। और यहां से भी अगर हम लोग देखें ये थोड़ा सा मीटर गया है मेरे ही खड़े होने से। तो चलिए समाचार पत्र पत्रिकाएं ये वाले में देखेंगे तो एक एक और उससे पहले भी एक, लगभग ये एक एक नंबर का एवरेज हम लोगों को समझ में आता है। तो ये एक नंबर का एवरेज समझ में आता है। उसके बाद देखेंगे तो ये आरंभिक अध्याय, मतलब जो आपका modern history है उसमें जो सबसे आरंभिक अध्याय होते हैं, यानी जो modern history में अठारह सत्तावन के पहले के अध्याय, उसमें भी हम लोग देखेंगे तो ये पहले लिख लेते हैं दो एक जीरो एक जीरो, दो एक जीरो एक जीरो, और समाचार पत्र पत्रिकाएं में एक एक जीरो एक जीरो, एक एक जीरो एक जीरो। तो चलिए अब देखिए समाचार पत्र पत्रिकाएं आपका हो गया। उसके बाद अब ये भी देखिए तो आपका केवल एक टेबल आपको याद करनी है, आप उसको कैसे भी करके याद कीजिए। यहां पर आपको अगर एक नंबर भी उससे कंफर्म मिल जा रहा है तो फिर आप क्यों ना उसको, आप अगर चाय भी पी रहे हैं तो उसको आप रोज डेली केवल एक ही एक याद करेंगे तो भी आपका कम से कम ये पांच से छह बार रिवाइज हो जाएगा। तो मैं मानता हूं कि इसको रटने वाला टॉपिक है, समझ बहुत दिक्कत होती है रटने में, लेकिन जब आप एक साथ बैठेंगे रटने के लिए तब दिक्कत होती है। आप अपने सामने उसको निगाहों के सामने बनाए रखें और ऐसे कहीं पे पेस्ट कर लें और इस प्रकार से याद करने की डेली बेसिस पर कोशिश करें। कुछ क्विज के माध्यम से उसको सॉल्व करें, जैसा कि हमारे Telegram group पे दिया जाता है, कुछ आप लोग टेस्ट सीरीज के माध्यम से प्रैक्टिस करें, तो उससे आपकी ये सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। अब बात करते हैं आरंभिक अध्यायों पर कि आरंभिक जो अध्याय होते हैं उनमें दरअसल क्या स्थिति है। तो यहां पर देखिए 2021 में दो प्रश्न पूछे गए, ये अठारह सौ सत्तावन के पहले वाले अध्याय हैं जिनमें इन सभी को छोड़ दिया जा रहा है। ठीक है, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, इन विशेष चैप्टर्स को छोड़ करके उनमें क्या स्थिति। अब इसमें कौन कौन से चैप्टर आएंगे, जैसे आपका पहले के चैप्टर्स हो गए, नवीन स्थापत्य, नवीन स्वायत्त राज्यों का जो गठन होता है वो हो गया, या फिर उसके बाद जो अंग्रेजों की जो भारत विजय किस प्रकार से हुई उसको हम लोग देख सकते हैं इसमें, या फिर कंपनी की स्थापना कैसे हुई उसको देख सकते हैं, अन्य जो क्षेत्रीय राज्य थे उनका कैसे कैसे गठन हुआ, उनका क्या क्या युद्ध वगैरह हुए, तो इन सबको हम लोग देख सकते हैं, वो सभी इसमें आ जाते हैं। उसमें देखिए तो दो, दो नंबर का, एक नंबर का, जीरो नंबर का, एक नंबर का, जीरो नंबर का। अब आप ही सोचिए, आपको जो अगर मान लीजिए कि अब आपको अगर modern history, ये आपका इतना पोर्शन है modern history का, अब modern history में लगभग आपका आधा तो ये इतना हो ही जाता है modern history में जो आरंभिक अध्याय होते हैं, आरंभिक अध्याय ये आपका दरअसल आधा पोर्शन हो जाता है। और वहीं ये है आपका इंडियन नेशनल मूवमेंट, प्लस ये जो इधर चैप्टर्स डिस्कस किए गए हैं ये सभी, यानी इंपॉर्टेंट जो भी चैप्टर्स हैं वो हो गए। अब इसमें आप देखिए कि नेशनल मूवमेंट भी आपका इतना हो जाता है। अब अगर इतने से ही हमें इतने ज्यादा अंकों का पूछा जा रहा है तो इसको कम से कम आप लोग छह से सात बार रिवाइज कर लीजिए। यही है सफलता कुंजी। जो स्मार्ट प्रिपरेशन कही जाती है वो दरअसल इसी को कहा जाता है। और इसकी हम लोग बहुत एक अच्छे तरीके से डेडिकेटेड वे में तैयारी करा रहे हैं। हर तीन तीन चार चार दिन का आपको टॉपिक दिया जा रहा है जिसके आधार पर आप लोग एक अपनी गाइडेड प्रिपरेशन कर सकते हैं। हो सकता है कि ये टॉपिक कुछ लोगों के लिए अभी फॉलो करना मुश्किल लग रहा हो, क्योंकि उनको ये लग रहा हो कि ये तो इतना हमारे हमसे तीन दिन में नहीं हो पा रहा है। तो भैया ये ऑनलाइन टेस्ट है, आप लोग इसको पांच की बजाय छह तारीख को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, सात को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, आप कभी भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से इसको फ्लेक्सिबिलिटी भी रखी गई है कि अपने हिसाब से आप इसको ढाल सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं कि जो हमारे नेचर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आरओ की परीक्षा में वो किस प्रकार के रहते हैं। तो उसमें देखेंगे सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो दरअसल इसमें लगभग 90% या 80 टू 90% क्वेश्चंस जो है वो फैक्ट्स बेस्ड होते हैं। फैक्ट्स बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा होते हैं, कॉन्सेप्चुअल बहुत कम होते हैं। अनलाइक पीसीएस या आईएएस की परीक्षा, पीसीएस में तो फिर भी कॉन्सेप्चुअल प्रश्न होते हैं, परंतु यहां पर फैक्ट्स वालों की ही ज्यादातर अधिकता दिखती है। फैक्ट्स का मतलब कि आपसे यह पूछ लिया कि अच्छा इसका गठन किस सन में हुआ या इसके संस्थापक कौन थे, अब आपको उसको रटना ही है, उसमें आप कोई कॉन्सेप्ट जनरली नहीं अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि उस अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करते हैं तो उस रटने वाले चीजों को भी आप कहीं ना कहीं उसमें एक एजुकेटेड गेस लगा सकते हैं, यानी वो प्योर तुक्का नहीं होता है। तो इस तरीके से एक अच्छी पढ़ाई वो जरूरी हो जाती है अगर आप फैक्ट्स को भी समझना चाहते हैं। फैक्ट्स में सारी चीजें रटने वाली नहीं होती हैं, अगर आप उसकी अच्छी तैयारी करते हैं तो आप निश्चित रूप से इन फैक्ट्स को बिना रटे भी अपना काम चला सकते हैं, क्योंकि आपके मन में एक विषय का एक सहज विकास अंकित हो जाता है, ठीक है, किसी भी अच्छी पुस्तकों के अध्ययन से। आगे देखते हैं तो कुछ प्रश्न इसमें क्रोनोलॉजी बेस्ड भी आते हैं, यानी कालक्रम पर आधारित कि यह संगठन जो है इसमें कौन सा पहले हुआ कौन सा बाद में हुआ, या फिर यह आंदोलन में कौन सा पहले हुआ कौन सा बाद में हुआ, इस प्रकार के भी प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी प्रकार से मिलान करने वाले जो प्रश्न है वो भी खूब पूछे जाते हैं कि इस संगठन की स्थापना किसने की, ऐसे करके चार आपको दे देगा और उसको आप लोग मिलाना होगा। तो ये तीन प्रकार के प्रश्न ज्यादा पूछे जाते हैं। अब बात करते हैं बुक्स की कि कौन सी किताब है जो दरअसल हम लोगों को फॉलो करनी चाहिए। इस प्रकार से आपका ये वीडियो जो है वो समग्र रणनीति पर चर्चा हो जाएगी, इंक्लूडिंग बुक्स और अन्य सभी चीजें। तो चलिए बुक्स पर अगर हम लोग बात करते हैं तो उसमें देखिए सबसे पहली बात, जो सबसे पहला डिस्क्लेमर मैं देना चाहूंगा कि इससे आप समझ लीजिए कि जो भी आप कंटेंट को स्टडी कर रहे हैं किसी भी बुक में, इन सभी में से कोई भी बुक अगर आपको दी गई है या इसके अलावा भी कोई बुक है, अगर आप उसका कई बार अध्ययन कर चुके हैं तो फिर आप जरूरी है आपके लिए कि आप उसको तो अच्छे से पढ़ ही लें, यानी उसका मल्टीपल रिवीजन बहुत अच्छा रहता है। आप जो भी कंटेंट पढ़े हो उसको ही रिवाइज कीजिए। अगर आपको यहां बताई जा रही है कि नहीं ये वाली बुक सबसे अच्छी है तो आप उस पर तुरंत जंप ना कर दीजिए, या फिर कहीं किसी फेसबुक ग्रुप या कहीं पर भी चल रहा है कि नहीं ये वाली बुक से आजकल ज्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं, आप तुरंत जंप ना कीजिए उस पर, बल्कि आप जिस सोर्स पर टिके हुए हैं उसी पर टिके रहें और उसको बार बार रिवाइज करते रहें। हर बुक्स में लगभग कंटेंट सेम रहता है, किसी में थोड़ा ज्यादा रहता है, किसी में थोड़ा कम रहता है, लेकिन इन टोटलिटी जो है वो लगभग सेम रहता है। आप अपनी एक ही बुक को बार बार अगर रिवाइज कर चुके हैं तो फिर उसी पर अमल करें। दूसरी बात, जो लोग मान लीजिए कि कोई भी उनका अभी तक कंटेंट नहीं हो पाया, वो फ्रेशर हैं, या फिर कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो कि केवल एक ही बार रिवाइज किए होंगे बुक को और उनको संशय की स्थिति है कि कौन सी बुक अच्छी है, जो अभी मैं पढ़ रहा हूं उसका बार बार रिवीजन करना सही रहेगा कि नहीं, पता नहीं कि वो बुक जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भी कि नहीं। तो ये उस स्थिति में अगर हम लोग बात करें तो ये कुछ एक Best Books हमारे सामने आती हैं, जिसमें पहले चलती थी आपकी बीएल ग्रोवर, आजकल भी चलती है, लेकिन पहले बहुत ज्यादा एक समय की ये सबसे चर्चित पुस्तकों में होती थी, जब आपकी यूनिक गाइड भी आती थी। यूनिक गाइड बोलते हैं कि मतलब वो उस समय का बाइबल थी यूपीएससी की तैयारी करने वालों के लिए, सिविल सेवा की तैयारी करने वालों के लिए। तो उस समय के अगर दौर में देखें तो modern history के लिए लोग बीएल ग्रोवर उस समय पे भी लेते थे, जब यूनिक गाइड लेते थे इतनी मोटी वाली वो गाइड आती थी, ठीक है, उस समय पे भी लोग बीएल ग्रोवर लेते थे, बहुत अच्छी पुस्तक थी। और उसके साथ ही में लोग बिपिन चंद्रा भी लेते थे। बिपिन चंद्रा की तो अहमियत आज भी कमोवेश बनी हुई है, पर बीएल ग्रोवर अब थोड़ा सा उसकी अहमियत कम हो गई है। हालांकि पुस्तक ये बहुत अच्छी है, ठीक है, मगर अब थोड़ा सा इसका ट्रेंड कम हो गया है इन दोनों ही पुस्तकों का, पहले के लिहाज से अब थोड़ा महत्ता कम हो गई है। अगर हम लोग बात करें स्पेक्ट्रम में, तो दरअसल यही वो बुक है जिसने इसकी महत्ता कम की है। स्पेक्ट्रम बुक अपने आप में काफी अच्छी बुक है। इसकी खासियत पे अगर हम लोग बात करें तो दरअसल एक तो इसमें कंटेंट इन दोनों की अपेक्षा कम था, कंटेंट कम था, उसके साथ ही साथ इसमें जो प्री में रटने वाली चीजें उनको अलग बॉक्स बना के दे दिया, जो मेंस में पूछे जाने वाली चीजें उनके वो पॉइंट्स फॉर्म में दे दिया। तो पॉइंट्स फॉर्म में दे दिया, इससे आपका समझिए कि एक ही बुक से आपका प्री और मेंस दोनों की तैयारी हो जा रही है। साथ ही में प्री और मेंस की एक अलगाव भी कर दे रहा है कि अगर हमें प्री पर ओरिएंटेड रहना है तो इस तरीके से रह सकते हैं, और मेंस के लिए पहले से ही पॉइंट्स बना कर दे दिया है। तो वो दरअसल मेंस जो आपका सब्जेक्टिव मेंस होता है यूपीएससी या स्टेट पीसीएस की अगर हम बात करें तो वहां पर यह बुक बहुत ज्यादा यूजफुल हो जाती है। आरओ के लिए भी ये बहुत यूजफुल बुक है और काफी इसमें कम कंटेंट है, मतलब ऐसा इतना भी कम नहीं है, लेकिन आप ये सोचिए कि जिस विषय से हमारे 17-18 प्रश्न आने हैं या फिर 13-14 प्रश्न आने हैं, अगर हम लोग यहाँ का एक एवरेज ले तो इस समय लगभग ये 13-14 के करीब बैठेगा, 10 से तो कम कभी नहीं पूछे गए हैं और इधर हाल के वर्षों में 14-15 पूछे जा रहे हैं। तो आप ये मान के चलिए कि 13 या 14 नंबर का हम लोगों को दिख सकता है यहाँ पर। और ऐसी अगर ऐसे विषय की अगर आप तैयारी कर रहे हैं जिसमें बहुत कम कंटेंट है तो फिर इतना पढ़ना तो लाजमी है, कोई उसमें गलत नहीं है। और उसके अलावा भी जो बुक्स हैं उनमें भी दरअसल लगभग उतना ही सेक्शन दिया हुआ है, तो स्पेक्ट्रम भी एक अच्छा ऑप्शन है। उसके अलावा देखेंगे तो यूपी में खास तौर पे जो परीक्षाएं होती है उनके लिए वाणी बहुत अच्छी बुक है। वाणी में भी काफी परीक्षा वाणी करके आती है, यह भी बहुत अच्छी बुक है, इसमें भी कंटेंट ठीक दिया हुआ है। इसी प्रकार से एक एस के पांडे सर हैं, उनकी भी बुक काफी अच्छी है। तो मतलब आप ये देखेंगे कि ये तीनों ही बुक काफी अच्छी हैं। एस के पांडे की घटनासार की पुस्तकें हाल के वर्षों में बहुत लोकप्रिय होने लगी क्योंकि उनका कंटेंट काफी कम रहता है, मतलब वो काफी पतले में ही ये अपना कंटेंट निकालती हैं, तो ये भी काफी चर्चित बुक है। पर आ, हमारे ख्याल से ये आपके लिए उतनी उपयुक्त नहीं रहेगी जितनी कि इनमें बाकी हैं। मतलब इसकी अपनी लोकप्रियता है, विशेषता है, मगर अगर हम कंपैरिजन करें तो फिर यहाँ पर एस के पांडे या फिर स्पेक्ट्रम या वाणी या फिर आपकी क्विक बुक, क्विक बुक भी इधर ही लगभग 4 से 5 वर्षों में शुरू हुई 2017-18 में, और बहुत ही जल्दी इसने बहुत बड़ा मार्केट कवर कर दिया और कई सारी बुक्स की छुट्टी करने पे तुला हुआ है। तो क्विक बुक जो है दृष्टि की क्विक बुक आती है, दृष्टि आईएएस की, और ये काफी अच्छी है, लगभग ज्यादातर विषयों की ये बहुत अच्छी बुक है और कुछ विषयों की तो एकमात्र अच्छी पुस्तक है। तो यहाँ पर क्विक बुक बहुत अच्छा ऑप्शन है और थोड़ा सा इसमें इंटरेस्टिंग कर दिया है एज कंपेयर टू वाणी। तो वाणी जो है वो थोड़ा सा मटेरियल बहुत अच्छा है, प्रश्न भी आपको सारे मिल जाएंगे, परंतु थोड़ा सा इसमें यह है कि आ, मतलब जो आपके लिए फैक्ट्स जो हैं वो थोड़े से ज्यादा हैं, तो इसलिए बुक कई बार बोझिल हो जाती है। हालांकि ये विषय ऐसा है कि इसमें बुक ये बोझिल होने की बहुत कम संभावना है। जैसे मान लीजिए आपकी कृषि वाली जो वाणी की है वो तो आपको पढ़ने में काफी बोरिंग लगेगी, पर आधुनिक भारत के इतिहास वो इतना इंटरेस्टिंग विषय है कि उसमें ये इस, आ, बहुत ज्यादा कोई भी आप बुक उठा लेंगे वो आपको इंटरेस्टिंग ही लगेगी। तो वाणी की बुक भी अच्छी है। इसके बाद एस के पांडे बहुत अच्छी बुक है और इनकी अगर बात करें कि सबसे अच्छी पुस्तकों में तो एस के पांडे की सबसे अच्छी बुक आधुनिक भारत के इतिहास की ही है, तो इसलिए आप इसको भी ले सकते हैं। एस के पांडे, वाणी और स्पेक्ट्रम या फिर क्विक बुक, इन चारों में से आप कोई भी पुस्तक ले सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए तो कई कोचिंग के भी नोट्स वगैरह आते हैं, वो आप अपनी कन्वीनियंट के हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि अगर आपको नोट्स अच्छे लगते हैं, आपने पढ़ रखा है तो आप उसको ले सकते हैं।
बशर्ते कि वो नोट्स पहली बात तो प्रामाणिक हो, दूसरी बात यह कि आपने कम से कम एक से दो बार पुस्तकों का अध्ययन जरूर किया हो। डायरेक्ट आप नोट्स पे ना कूदें, बल्कि एक दो बार पुस्तकों का अध्ययन कर लें और उसके बाद फिर आप इसको पढ़ें। इन सभी में से कोई भी बुक, स्पेक्ट्रम में से, वाणी में से, एस के पांडे में से या फिर क्विक बुक में से, इन चारों में से कोई भी बुक लेने के साथ साथ आपको ये एक बुक तो जरूर करनी है, घटना चक्र की पूर्वावलोकन, जिससे आपको विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का ट्रेंड भी समझ में आ जाएगा, किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं वह भी समझ में आ जाएगा। और साथ ही साथ इस परीक्षा की प्रकृति ऐसी है कि यह पिछले वर्षों के प्रश्नों को रिपीट भी करता है, तो वहां पर भी आपको यह पुस्तक काफी लाभ पहुंचाएगी। तो चलिए, ये थी हमारी आधुनिक भारत के इतिहास को लेकर के महत्वपूर्ण स्ट्रेटजी। और अगर आपको इसमें कुछ ऐसा डाउट रह गया हो या कुछ भी, तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, और मैं अपनी सुविधा के साथ जब भी मुझे ऐसा ठीक लगेगा तो मैं उस पर कोई अपना वीडियो लेकर आ जाऊंगा। बाकी ये देखिए कि आ, इसके अतिरिक्त मैं एक दो बातें आपको और बताना चाहता हूं। GS और Hindi के लिए बहुत ही गाइडेड वे में, बहुत अच्छी तरीके से, मतलब आपको तीन तीन दिन का शेड्यूल के हिसाब से आपकी तैयारी कराई जा रही है टेस्ट सीरीज के माध्यम से, जिसमें आप सेल्फ स्टडी करते हैं और साथ में एक टेस्ट दे देते हैं हर तीन तीन दिन पे। ऐसा पहली बार हो रहा है कि समीक्षा अधिकारी के लिए इस प्रकार की कोई गाइडेड तैयारी कराई जा रही है। तीन चार महीनों में सारी चीजें रिवाइज कराना, ये सब चीजें कराई जा रही है। बहत्तर से भी ज्यादा प्रश्न पत्र आपको मिलेंगे इसमें, और ये हम लोगों के ऐप पर उपलब्ध है, आप लोग इसको भी देख सकते हैं अगर आपको यह उचित लगे तो। चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।